तो अब जैसे हम अपने file manager के ऐप को ओपन करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि बिना password के हमारा जो file manager का ऐप है ना, वो ओपन हो रहा है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस video में। तो आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके file manager पे लॉक लगा है यानी कि password लगा है तो आप कैसे उसे हटा सकते हो। तो जैसे कि अभी मैं आपको दिखाता हूँ, सबसे पहले तो हम अपने file manager के ऐप को ओपन करते हैं और जैसे हम अपने file manager के ऐप को ओपन करते हैं तो सबसे पहले तो यहाँ पर हमें जो है password को एंटर करना होता है और उसके बाद में ही हमारा जो file manager का ऐप है ना वो ओपन होता है। तो अगर आपको ये जो password है इसे पूरा हटा देना है जिससे कि डायरेक्टली आपका file manager ओपन हो जाए, तो बहुत ही सिंपल सा तरीका है जिससे कि आप इसे हटा सकते हो। इसके लिए आपको क्या करना है, पूरा video देखना है और सबसे पहले तो आपको आपके सेटिंग के ऐप को ओपन कर देना है। तो अब जैसे आप आपके फ़ोन की सेटिंग के ऐप को ओपन करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। तो अब आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पर ऐसे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जो कि होगा ऐप्स वाला। तो आपको क्या करना है, आपके फ़ोन में ऐप्स वाला ऑप्शन ढूंढ लेना है। और अगर आपको ये वाला जो ऐप्स वाला ऑप्शन है ना ये ना मिले तो आप क्या कर सकते हो, डायरेक्टली आपके सेटिंग में सर्च सेटिंग में जाकर के ऐप्स वाला ऑप्शन ढूंढ सकते हो, तो भी आपको मिल जाएगा। अब जैसे आप, आप यहाँ पर जो है ऐप्स वाला ऑप्शन को ओपन कर देते हो ना, तो यहाँ पर और भी बहुत से ऑप्शन है। तो अब आपको क्या करना है, सबसे नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा app lock का। तो आपको क्या करना है, ये app lock वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप app lock वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो सबसे पहले तो आपके file manager में जो भी लॉक है ना उसे आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। एंड हाँ, app lock भी ना मिले तो डायरेक्टली आप सेटिंग में जाकर के app lock सर्च करोगे ना तो डायरेक्टली आप इस वाले पेज को ओपन कर सकते हो। ओके, तो अब जैसे आप app lock को ओपन हो जाता है तो यहाँ पर आपको password लगाना है वन टू थ्री फोर, मैंने जो भी password लगाया था उसे, और यहाँ पर आपका जो app lock की सेटिंग्स है ना वो ओपन हो जाती है। तो अब दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे ऊपर की तरफ लिस्ट दिखाई देगी जिन जिन ऐप को आपने लॉक लगाया है। तो अब यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है file manager, तो यहाँ पर मैंने file manager को लॉक लगाया है इसीलिए हमें दिखाई दे रहा है। तो आपको सिंपली इसे ऑफ कर देना है। अब जैसे आप इसे ऑफ करोगे तो अभी हमारा जो file manager का ऐप है ना उसमें से लॉक हट चुका है, यानी कि password हट चुका है। तो अब जैसे ही हम अपने file manager के ऐप को ओपन करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि बिना password के हमारा जो file manager का ऐप है ना वो ओपन हो रहा है।